Hello and welcome to WsCube Tech. मैं हूं बीके सिंह और आज के MATLAB Simulink ट्यूटोरियल के अंदर हम देखने वाले हैं टेम्परेचर Conversion, यानी डिग्री Celsius हम इनपुट में लेंगे और उसको Fahrenheit में कन्वर्ट करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले मैंने मॉडल फाइल ओपन कर रखा है और मॉडल फाइल के अंदर जो मुझे एक्सप्रेशन कैलकुलेट करना है उसका मैंने फॉर्मूला यहाँ पे लिख रखा है। तो फॉर्मूला है Fahrenheit equals to nine by five into Celsius plus thirty two. तो चलिए इसको इम्प्लीमेंट करते हैं। इम्प्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले हमें इनपुट में Celsius चाहिए, तो इनपुट Celsius लेने के लिए हम डायरेक्टली एक कांस्टेंट ले लेते हैं। तो कांस्टेंट लेने के लिए हम सोर्सेस पे जाएंगे और यहाँ से कांस्टेंट ब्लॉक को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपने मॉडल फाइल के अंदर। उसके बाद हमें नाइन बाई फाइव का एक गेन चाहिए, यानी नाइन बाई फाइव का हम गेन सेलेक्ट करेंगे और उसको मल्टीप्लाई करेंगे इस कांस्टेंट के साथ। तो चलिए पहले मैं इसको रीनेम कर देता हूँ, रीनेम कर देता हूँ Celsius, ताकि हमें पता रहे कि हम Celsius के अंदर इनपुट प्रोवाइड कर रहे हैं। अब हमें एक गेन लेना है, तो गेन हमारे पास आ जाएगा दैट इज़ मैथ ऑपरेशन के अंदर। मैथ ऑपरेशन के अंदर आप देखिए गेन का ब्लॉक है, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप किया हमने मॉडल फाइल के अंदर, तो हमारे पास गेन आ गया। गेन की जगह हमें नाइन बाई फाइव लेना है, तो इस पर आप डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे वैल्यू लिख सकते हैं नाइन डिवाइड बाई फाइव, तो ये ऑटोमेटिकली नाइन बाई फाइव कैलकुलेट करके दे देगा। आप यहाँ पे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद ओके कर दीजिए। तो यहाँ देखिए गेन ब्लॉक के ऊपर ही लिखा हुआ आ गया नाइन बाई फाइव। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे Celsius को नाइन बाई फाइव से, तो ये वाला पार्ट हमारा फर्स्ट वाला पार्ट कंप्लीट हो गया। अब इसमें हमें ऐड करना है थर्टी टू। तो थर्टी टू ऐड करने के लिए हम वापस से एक कांस्टेंट ब्लॉक लेंगे जो कि हमें सोर्सेस के अंदर मिलेगा। तो कांस्टेंट हमने सेलेक्ट किया और ड्रैग एंड ड्रॉप किया और इसके अंदर हम वैल्यू थर्टी टू लिख देंगे। तो इस पर डबल क्लिक किया और इसके अंदर हमने थर्टी टू वैल्यू कांस्टेंट की असाइन कर दी और यहाँ पे अप्लाई कर दिया और फिर ओके कर दिया। तो ये थर्टी टू आ गया। अब हमें यहाँ पे प्लस करना है, यानी इन दो वैल्यूज़ को प्लस करना है। तो प्लस करने के लिए वापस मैथ ऑपरेशन के अंदर जाएंगे और यहाँ पे एडिशन या ऐड ब्लॉक को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपने मॉडल फाइल के अंदर। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। ये है हमारा फर्स्ट पार्ट और प्लस हमारे पास कांस्टेंट की वैल्यू आई दैट इज़ थर्टी टू। तो ये हमारे पास दोनों ऐड होके आ गए हैं। अब यहाँ पे हम इसको शो करना है दैट इज़ Fahrenheit के अंदर। तो Fahrenheit के अंदर आप डायरेक्टली शो करने के लिए सिंक के अंदर जाएंगे और डिस्प्ले ब्लॉक को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपने मॉडल फाइल के अंदर। तो डिस्प्ले ब्लॉक को हमने कनेक्ट कर दिया यहाँ से आउटपुट के अंदर से। अब कनेक्ट करने के बाद फाइनली आप देखेंगे कि ये न, ये हमारे पास Celsius के अंदर वैल्यू आ रहा है और ये नाइन बाई फाइव गेन से मल्टीप्लाई हुआ, यहाँ पे गया और यहाँ से ये प्लस थर्टी टू आ रहा है। तो फाइनली जो वैल्यू आएगी वो हमारी Fahrenheit में आएगी। तो मैं यहाँ पे एफ लिख देता हूँ। तो चलिए यहाँ पे अगर मैं Celsius की वैल्यू चेंज करता हूँ, सपोज़।
मैं 100 लेता हूँ, 100 डिग्री Celsius, तो 100 डिग्री Celsius Fahrenheit में कितना आता है उसको रन करते हैं और फिर चेक करते हैं। तो रन करने के बाद हमारे पास इसके अंदर वैल्यू डिस्प्ले होके आ जाएगी अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला। तो हमने जैसे ही रन किया हमारे पास आ गया 212 Fahrenheit. तो इसी तरीके से आप कांस्टेंट की वैल्यू चेंज करते रहें, उसके हिसाब से आपका जो आउटपुट है वो आता रहेगा इन Fahrenheit. तो जैसे ही 32 चेंज किया आपको वापस रन करना पड़ेगा। रन करने के बाद हमारे पास जो वैल्यू है वो Fahrenheit में कन्वर्ट होके आ जाएगी। तो इस तरीके से हम टेम्परेचर Conversion कर सकते हैं फ्रॉम Celsius to Fahrenheit. इसी तरीके से आप मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस के थ्रू अगर आपको फॉर्मूला पता हो तो उस फॉर्मूला को इस ब्लॉक के थ्रू हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और उसका आउटपुट चेक कर सकते हैं। तो होपफुली ये वीडियो आप लोगों को समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कुछ और टॉपिक्स के साथ जिसका हम सिमुलेशन करने वाले हैं और उसके अंदर हम देखेंगे अलग-अलग मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस को कैसे सॉल्व करते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.